पेट्रोल डीजल की बिक्री जुलाई में पिछले महीने के मुकाबले घटी है। मानसून आने के साथ ही कुछ क्षेत्र मांग कम होने के साथ ही आवाजाही भी बाधित हुई है। देश में सबसे ज्यादा उपयोग वाले ईंधन डीजल की खपत जुलाई में तेरह दशमलव एक प्रतिशत घटकर चौंसठ दशमलव चार लाख टन रही है, जो जून महीने में तिहत्तर दशमलव नौ लाख टन थी। हालाँकि पिछले साल की समान अवधि के मुकाबले डीजल की मांग सत्रह दशमलव एक प्रतिशत अधिक रही है। डीजल की खपत जुलाई 2020 के अड़तालीस दशमलव चार लाख टन के मुकाबले बत्तीस दशमलव चार प्रतिशत ज्यादा है। कोरोना पूर्व बिक्री से पांच प्रतिशत ज्यादा, वहीं कोरोना पूर्व बिक्री इकसठ दशमलव एक लाख टन की तुलना में पांच प्रतिशत ज्यादा है। इधर पेट्रोल की बिक्री जुलाई में घटकर छब्बीस दशमलव छह लाख टन रही है। हालाँकि जुलाई 2021 के मुकाबले खपत बारह दशमलव दो प्रतिशत ज्यादा है। कोरोना पूर्व स्तर 2019 के जुलाई महीने के मुकाबले ये सोलह दशमलव तीन प्रतिशत ज्यादा है। आपको ये भी बता दें कि पिछले कुछ दिनों से क्रूड ऑयल की कीमतों में लगातार गिरावट देखी गई है। हालाँकि कुछ कारोबारी सप्ताह के पहले क्रूड की कीमत के रिकॉर्ड उछाल दर्ज की गई थी। हालाँकि उच्च महँगाई दर लगाम लगाने के लिए दुनिया भर के कई बैंकों ने अपनी ब्याज दरों में वृद्धि की है, जिससे बाद में क्रूड की कीमतों में गिरावट देखी जा रही है।